हेलो दोस्तों, ये तीस इंच के जुगल जोड़ी में कान्हा जी का ये ड्रेस है। इसमें अभी चोली बनाना बाकी है, चोली और पजामा। हम इस पे सबसे पहले इस ड्रेस को बनाए हुए हैं, इसके बाद हम चोली और पजामा भी बनाएँगे। ये पीछे बांधने के लिए डोरी है, यहाँ पे टिप बटन भी आप लगा सकती हैं। ये देखने में कुछ इस तरह का है। इसका लंबाई है ग्यारह इंच और कमर के पास ये भी ग्यारह है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक ग्यारह, तो ग्यारह दूनी बाईस हो गया। तो आइए देखते हैं कैसे बनता है। इसे शुरू करेंगे हम 120 चेन से। देखिए इस तरह से हम 120 चेन यहाँ ले चुके थे। 120 चेन लेने के बाद दो चेन छोड़कर तीसरा पे हुक को डालें और डबल क्रोशिया बनाना शुरू किए। टोटल में हम डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए यहाँ पे जैसे कि यहाँ और हम तीन अभी नहीं बनाए हुए हैं, तो देखिए ये तीन डबल क्रोशिया इस तरीके से हम डबल क्रोशिया बना लेंगे टोटल में। ये बना लेने के बाद एक लाइन डबल क्रोशिया इस तरह से बना लेने के बाद में दो चेन लेंगे, एक दो, और देखिए इसे पलटेंगे। पलटने के बाद फिर से डबल क्रोशिया बनाएँगे। सिर्फ हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि यहाँ भी हमें एक डबल क्रोशिया बनाना है, दोनों छोर में हमें इस तरह दो डबल क्रोशिया करना है एक चेन से। तो एक तो ये जब हम दो चेन लिए तो एक डबल क्रोशिया कहलाया और ये एक डबल क्रोशिया हो गया, तो दो डबल क्रोशिया हो गया। बाकी एक के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाते हुए हम इस लाइन को भी कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद हम डिज़ाइन बनाना यहाँ पे शुरू करेंगे। देखिए ये यहाँ से लेकर यहाँ तक बना लेंगे, यहाँ तक, और यहाँ पे हम फिर एक चेन से दो डबल क्रोशिया करेंगे। तो चलिए इस लाइन को बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए लास्ट में जब इसमें हम डबल क्रोशिया बनाएंगे यहाँ पे, तो एक से दो डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए एक से दो डबल क्रोशिया बना लिए। अब फिर से दो चेन लेंगे और इसे पलटेंगे। इसके बाद यहाँ पे एक डबल क्रोशिया यहाँ पे हम बना लेंगे इस तरीके से। अब हमें क्या करना है, एक दो दो छोड़कर, देखिए दो डबल क्रोशिया छोड़कर यहाँ बीच में हुक को डालेंगे और दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक डबल क्रोशिया पहले बनाएं, फिर एक दो दो चेन ले लेंगे, फिर से फंदे लेकर इसी स्थान से एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे।
देखिए इस तरीके से। फिर से फंदे लेंगे, फिर से एक दो दो छोड़कर बीचों बीच में डालेंगे हुक को और एक डबल क्रोशिया, दो चेन, एक डबल क्रोशिया। और देखिए इस तरीके से हम बनाते हुए इस लाइन को पूरा कंप्लीट कर लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट किए हैं, देखिए कुछ इस तरह का देखने में लगेगा। अभी तो डिज़ाइन भी इस पर शुरू नहीं हुआ है। लास्ट में यहाँ पे हम एक से दो डबल क्रोशिया कर चुके हैं। अब दो डबल क्रोशिया एक के बाद यहाँ पे हुक को डालेंगे और दो डबल क्रोशिया तैयार करेंगे, एक और ये एक, ये किनारे के साइड का हो गया। अब एक दो, दो डबल क्रोशिया पलट लेंगे। इसके बाद यहाँ पे हम एक डबल क्रोशिया इस तरह बना लेंगे। हर बार ये इसी तरह बनता चला जाएगा। ये जो दो है आपको किनारे में ये बनता चला जाएगा। अब यहाँ पे, यहाँ पे हम बनाएंगे एक डबल क्रोशिया, दो चेन, एक डबल क्रोशिया। देखिए इस तरह से साइड में हम यहाँ पे इसी तरह से बनाएंगे, क्योंकि ज़्यादा एक बैक यहाँ फैलना भी ठीक नहीं है, इसलिए यहाँ पे हम खाली रखे हुए हैं। अब यहाँ पे बनाएंगे हम किस तरह से, दो डबल क्रोशिया, एक और एक दो, दो डबल क्रोशिया, दो चेन ले लेंगे बीच में, एक दो और फिर से दो डबल क्रोशिया, एक और ये रहा दो। फिर अगला में हम सिंपल करेंगे, एक डबल क्रोशिया, दो चेन, एक डबल क्रोशिया। तो इसी तरह से हम इस लाइन को कंप्लीट कर लेंगे। एक में, एक में हमें इस तरह बनाना है, एक डबल क्रोशिया, दो चेन, एक डबल क्रोशिया, और उसके बगल में हमें दो डबल क्रोशिया, दो चेन, दो डबल क्रोशिया बनाना है। फिर उसके बगल में एक डबल क्रोशिया, दो चेन, एक डबल क्रोशिया। अब जब अगला हम बनाएंगे तो बनाएंगे दो डबल क्रोशिया, एक, एक दो, दो डबल क्रोशिया हो गया, दो चेन लेंगे और इसी स्थान से दो डबल क्रोशिया और बना लेंगे। देखिए तो इस तरह से बनाते हुए हम इस लाइन को कंप्लीट करेंगे। इस तरह से देखिए इसे हम इतना दूर तक बुनकर कंप्लीट किए हुए हैं। अब ये हम दिखलाते हैं कि कितना हम बुने हुए हैं यहाँ पे, कैसे किस ढंग से बुने हुए हैं। यहाँ तक तो हम बतलाए थे आप लोगों को, ये चीज़ बनाने के लिए बतलाए थे और एक लाइन कंप्लीट करने बोले थे, लेकिन हम एक लाइन ना कंप्लीट करके देखिए यहाँ पे हम ये दो डबल क्रोशिया, दो चेन, दो डबल क्रोशिया, एक डबल क्रोशिया, दो चेन, एक डबल क्रोशिया, इस चीज़ को कितना लाइन में कंप्लीट किए हैं।
देखिए ये हम कंप्लीट किए हुए हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः लाइन में कंप्लीट किए हुए हैं। छः लाइन में कंप्लीट कर लेने के बाद में अब हम इसमें फिर से थोड़ा सा और घेरा को बढ़ाएंगे, एक बार नहीं बढ़ाएंगे, थोड़ा सा और घेरा को बढ़ाएंगे। और जो हम बतला रहे हैं यहाँ पे वो हम दस लाइन फिर से इसी तरह बुने, बुन लेंगे बढ़ाते हुए, यानी दस लाइन जो हम बतला रहे हैं उसे दस लाइन और बुनेंगे। तो यहाँ देखिए दो चेन लिए हुए थे, एक डबल क्रोशिया यहाँ पे बनाएंगे जो किनारे में बनाए हैं बॉर्डर के रूप में, और इसे हम अभी इस वक्त नहीं बनाएंगे, यहाँ पे हम मात्र इसी तरह बुन लेंगे। एक डबल क्रोशिया, दो चेन और एक डबल क्रोशिया, ये, ये इस तरह से बुन लिए। अब ये सेम बुनेंगे हम, दो डबल क्रोशिया, एक और एक दो, दो डबल क्रोशिया, दो चेन और दो डबल क्रोशिया, ये हम बिल्कुल सेम बुने। अब देखिए एक यहाँ पे हम नहीं बनाए तो अब हम अगला पे यहाँ पे बनाएंगे दो डबल क्रोशिया, एक दो, दो डबल क्रोशिया, दो चेन और दो डबल क्रोशिया। तो हमारा एक साथ तीन हो जाएगा लगातार इस तरह से बुना हुआ। देखिए एक दो तीन, फिर एक बीच करेंगे, यहाँ पे हम नहीं बनाएंगे, जैसा है वैसा ही बनाएंगे, फिर तीन इसी तरह बुनेंगे। चलिए हम और तीन यहाँ पे बुन कर दिखला देते हैं आप लोगों को। ये दो डबल क्रोशिया, फिर दो चेन, फिर दो डबल क्रोशिया, एक और एक दो, फिर एक और डबल क्रोशिया। अब यहाँ पे हम नहीं बुनेंगे, ये हमारा एक दो तीन तीन लगातार हो गया, तो यहाँ पे हम नहीं बढ़ाएंगे, यहाँ हम इसी तरह बुनेंगे सिर्फ। देखिए ये बुन लेने के बाद यहाँ पे हम अब तीन लगातार, यानी यहाँ पे हमें दो डबल क्रोशिया बुनना है। तो ये रहा जो बुना हुआ है, बिल्कुल सेम बुनेंगे। यहाँ पे हम दो चेन लेंगे और एक दो डबल क्रोशिया और बुन लेंगे, एक और एक दो डबल क्रोशिया। इसके बाद फिर यहाँ पे एक डबल क्रोशिया हमारा है तो यहाँ पे हम दो डबल क्रोशिया करेंगे, एक और एक दो, दो डबल क्रोशिया, दो चेन, फिर से दो डबल क्रोशिया, एक दो, फिर इसे हम जैसा है वैसा ही बुन लेंगे।
दो चेन और फिर से दो डबल क्रोशिया। अब यहाँ पे हम बढ़ाना यहाँ पे हमें नहीं है, तो यहाँ पे बुनेंगे एक डबल क्रोशिया, दो चेन और एक डबल क्रोशिया। देखिए अब हम यहाँ पे किस तरह से बुने हुए यहाँ यहाँ पे हम डबल क्रोशिया की संख्या को बढ़ाए नहीं हैं, फिर इस स्थान पे हम बढ़ाए हैं, फिर यहाँ पे नहीं बढ़ाएँ, फिर इस स्थान पे बढ़ाएँ। तो इस तरह से देखिए यहाँ पे बढ़ाएँ, तीन लगातार बुने, फिर एक यहाँ नहीं बढ़ाएँ, फिर तीन लगातार बुने। तो इस तरह से बनाते हुए हम दस लाइन इसे कंप्लीट कर लेंगे। इसे हम कंप्लीट कर चुके हैं साढ़े दस इंच तक। देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक नापते हैं तो ये साढ़े दस यानी साढ़े दस इंच इसे मानकर हम चलेंगे, साढ़े दस इंच हमारा यहाँ पे कंप्लीट हुआ। हमें ये बनाना है ग्यारह इंच का, तो अगर ग्यारह इंच से थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए अब हम आप लोगों को यहाँ पे बतला दें कि यहाँ किस तरह से बनाए हुए। ऐसे तो हम बतलाए हुए थे आप लोगों को यहाँ पे यहाँ तक। इस जगह से हम दो डबल क्रोशिया तीन लाइन में लगातार बनाना शुरू किए थे। तो इसे देखिए हम कितना लाइन में बुने हुए हैं, एक दो, देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस लाइन में इसे बुने, तीन डबल क्रोशिया, इसके बाद एक यहाँ प्लेन बुने, फिर तीन डबल क्रोशिया, फिर एक प्लेन बुने, इस तरह से बुनते हुए। और लास्ट का जो दो लाइन रहा वो हम टोटल सबों में, देखिए यहाँ पे टोटल जितना भी बचा हुआ था यहाँ सबों में हम तीन के बाद जो हम छोड़े हुए थे यहाँ पे, देखिए इस तरह से वो सबों में हम दो डबल क्रोशिया, दो चेन, दो डबल क्रोशिया बनाते हुए, देखिए यहाँ भी देख सकती हैं आप, पूरा इस लाइन को हम कंप्लीट कर लिए हैं। देखिए यहाँ भी देख सकती हैं आप। तो इस तरह से ये कंप्लीट हो जाता है साढ़े दस इंच। तो देखिए अब यहाँ पे हम इसे कट कर लेते हैं। अब इसका हम बॉर्डर देंगे इसे। अब एक साइड से हम बॉर्डर देते हुए बुनते हुए चले जाएंगे, बुनते हुए जाएंगे। यहाँ पे हम डोरी दे देंगे, डोरी भी देंगे, टिप बटन भी देंगे इस स्थान पे। अपनी इच्छा अनुसार यहाँ पे आप टाइट या ढीला कर सकती हैं। तो डोरी हम यहाँ पे बनाते हुए नहीं डालेंगे, डोरी हम इस स्थान पे डालेंगे। ये जो देख रही हैं यहाँ पे हम बनाकर बुन कर डोरी और डालेंगे। तो यहाँ से हम इससे ऊन को यहाँ जोड़ कर हम ग्रीन कलर का जो हम सारे पोशाक में जिससे आउटलाइन दिए हुए हैं जोड़कर यहाँ पे हम आउटलाइन देना शुरू करेंगे। इस तरह से देखिए यहाँ पे हम जोड़ लिए हैं, दो तीन तीन चार, चार चेन ले चुके हैं। अब यहाँ हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे।
एक और ये एक, दो डबल क्रोशिया हो गया। अब जैसा कि हम जितना भी पोशाक राधा रानी का बताए हुए थे उसमें हम यहाँ पे लेने आप लोगों को बताए थे एक दो तीन, तीन के बाद यहाँ डालकर हम इसे बंद करने के लिए बतलाए हुए थे। तो ठीक इसी तरीके से हम बंद करेंगे। एक दो तीन चार, चार चेन ले लेंगे और दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक और ये रहा एक, दो, और फिर एक दो तीन, तीन के बगल में यहाँ पे लाकर बंद करेंगे। फिर से चार चेन लेंगे। तो इस तरह से बनाते हुए हम एक छोर से बनाना शुरू करेंगे और लाकर यहाँ पे हम लास्ट करेंगे। तो चलिए इसे बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। इस तरह से ये देखिए बनकर कंप्लीट हो गया पूरा। इसे इसमें हम डोरी भी डाल चुके हैं। आइए इसे हम इस तरीके से देखते हैं कैसा लगता है। इसे जब हम पहनाएंगे तो ये पीछे की ओर आएगा। ये जो भाग देख रही हैं आप, ये पीछे की ओर आएगा। ये इस तरीके से पीछे की ओर ये आ जाएगा। और इसे डोरी यहाँ पे हम डाले हुए हैं, डोरी की मदद से आप इसमें टाइट कर सकती हैं, ढीला कर सकती हैं, ये आगे की ओर आ जाएगा। तो इस तरह से बनकर कंप्लीट होता है। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये पसंद आया होगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।